नमस्कार, क्रांती ओरेसा में आपका स्वागत है एक बार की बात है रमा अपने बेटे की शादी के लिए सुमन नाम की लड़की देखने गई सुमन के घर पहुँचकर उनको पता चला कि वो बच्चों को ट्यूशन भी पढ़ाती है रमा की बेटे और सुमन के बीच बात के बाद रमा ने सुमन से कहा कि हम नहीं चाहते की हमारी बहु बच्चों को पढ़ाए इसलिए शादी के बाद सुमन को बच्चों को ट्यूशन पढ़ाना बंद करना होगा सुमन इस बात पर सहमत हो गई इसके कुछ दिनों के बाद सुमन और रमा के बेटे की शादी हो गई शादी के बाद रमा ने अपनी बहु को कहा कि वह तयार हो जाए शाम को परोस की औरते उसको देखने के लिए आने वाली है सुमन तयार हो गई जिसके बाद परोस की ओरते सुमन को देखने के लिए आ गई वो सुमन को देखकर रमा से बोली कि तेरी बहु तो बहुत सुन्दर है एक ओरत ने पूछा क्या यह नौकरी भी करती है रमा ने बताया कि शादी से पहले वह बच्चों को ट्यूशन पढ़ाती थी लेकिन उसको यह सब पसंद नहीं है उसका बेटा अच्छा कमाता है इसलिए उसको काम करने की जरूरत नहीं है इस पर परोस की ओरत ने कहा कि मेरी बहु भी तो कमपनी में काम करती है उसने रमा को कहा कि उसको भी अपनी बहु को काम करने देने चाहिए रमा ने उनकी बात को अंसुना कर दिया कुछ दिन बाद रमा का छोटा बेटा हरीश अपने एक्जाम में फेल हो गया इस पर रमा ने उसको बहुत डाटा सुमन ने अपनी सास को बोला कि अब वह हरीश को पढ़ाएगी रमा ने बोला कि हरीश को वह कितना ही पढ़ा ले लेकिन वह पास नहीं होगा क्योंकि वह पाई में ध्यान नहीं देता इसके बाद सुमन हरीश को रोज पढ़ाने लगी हरीश को अपनी भावी का पढ़ाया हुआ अच्छे से आने लगा इसके कुछ दिनों के बाद हरीश की दो बारा अक्जाम हुए अपकी बार हरीश अच्छे नंबर से पास हुआ उसने यह बात अपनी मा को बताए इस पर रमा ने अपनी बहु सुमन की बहुत तारीफ की उसकी वजह से हरीश अच्छ एक्जाम में पास हो पाया रमा ने इसके बाद अपनी बहु को बच्चों को ट्यूशन पढ़ाने की इजाज़त दे दी